आज का टॉपिक है इन्वायरमेंटल लॉ यानी कि पर्यावरण विधि। और इस टॉपिक में, इस सब्जेक्ट में आज मैं आपको बताऊंगा कि इसमें कौन-कौन से सेक्शन आपको पढ़ना है, क्योंकि ये इन्वायरमेंटल लॉ जो है बहुत ही कम स्टेट के हायर जुडिशरी में या जुडिशरी के सिलेबस में आता है। ठीक है, छत्तीसगढ़ में है ही। तो चलिए देखिए, तो सबसे पहले <clears throat> हम देखना चाहेंगे कि इन्वायरमेंटल लॉ में क्या-क्या सेक्शन हमें पढ़ना है। ठीक है, आइए आइए देखते हैं। और सभी लोग इसको नोट कर डालिए, ठीक है, ताकि आपको आसानी हो इसकी तैयारी करने में। तो सबसे इम्पॉर्टेंट सेक्शन है इन्वायरमेंटल लॉ में सेक्शन टू। सेक्शन टू मैं हमेशा बताता हूँ, सेक्शन टू हमेशा जो डेफिनेशन क्लास में है उसको पढ़ना ही पढ़ना है। सेक्शन टू, सेक्शन थ्री, क्योंकि सेक्शन थ्री क्या है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट के बारे में दिया गया है, क्या पावर्स की है। सेक्शन फोर, सेक्शन थ्री, टू, थ्री, फोर ये, ये आप देखेंगे। और इसके साथ ही साथ हम अब आगे बढ़ेंगे, बीच के और भी सेक्शन है जो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इम्पॉर्टेंट नहीं है, इसलिए आपको यहाँ देखना है, क्या देखना है कि अगला सेक्शन क्या इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, सेवन, एट और इसके साथ फोर्टीन ए, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है, इनको हम एक साथ देखेंगे। ठीक है, सेक्शन टू, थ्री, फोर, सेवन, एट और फोर्टीन ए आप इन्वायरमेंटल लॉ पढ़ रहे हैं, आप हेडिंग देख सकते हैं। ठीक है, अगला पॉइंट आइए। उसके बाद फिर आगे के सेक्शनों में आपको और ज़्यादा नहीं पढ़ना है। ठीक है, अपील, अपील भी आ गया है फिफ्टीन डी। देखिए फिफ्टीन डी अपील, अपील एक जगह और आएगा, फिफ्टीन डी भी इंपॉर्टेंट। ठीक है, अपील एक जगह और आएगा। फिर सिक्सटीन, सिक्सटीन और इसके साथ ही साथ फिर आप सिक्सटीन बी, सिक्सटीन बी।
सिक्सटीन बी और उसके बाद नाइनटीन कॉग्निजेंस ऑफ ऑफेंसेस, ठीक है। और फिर आप चाहें तो ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू यानी धारा बाईस, ट्वेंटी टू बार ऑफ जुडिक्शन यानी कि अधिकारिता का वर्जन, और सेक्शन ट्वेंटी थ्री ये क्या है, पावर टू डेलीगेट यानी शक्तियों का प्रत्यायोजन। यानी कि आपको इतने सेक्शन अगर आप पढ़ते हैं तो आप छत्तीसगढ़ और, और भी किसी स्टेट के एग्जाम में आता है ये एनवायरमेंटल लॉ है किसी के जुडिशरी या हायर में छत्तीसगढ़ के अलावा? हिमाचल में, राइट, हिमाचल और दिल्ली में है। ध्यान दीजिए, देख लीजिएगा आप। यानी कि ये जो आपका टॉपिक है छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश यानी कि एचपी और दिल्ली के जुडिशरी यानी हायर जुडिशरी की परीक्षा में सिलेबस में है, और भी किसी स्टेट के जुडिशरी में है तो वो इतना ही आपको सेक्शन मैक्सिमम पढ़ना है, इससे ज़्यादा नहीं पढ़ना है, ठीक है।